अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत की अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही है वो मौसम विभाग की तरफ से आ रही है, यानी कुवैत मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से आ रही है। तो कुवैत मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के जो ऑब्जर्वर हैं दिरार अल अली साहब, उनके तरफ से सभी को ये हिदायत दी गई है कि कुवैत में गाड़ी चलाते वक्त सभी को आप लोगों को सावधान रहने की ज़रूरत है, क्योंकि मौसम काफ़ी ज़्यादा बदल रहा है, ठंड का मौसम आ रहा है, फॉग बहुत ही ज़्यादा हो रहा है, यानी दोस्तों कोहरा काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। इसी को लेकर जो भी गाड़ी चलाते हैं, ड्राइव करते हैं, चाहे वो बड़ी गाड़ी हो छोटी गाड़ी हो, सभी को सावधानियां बरतने के लिए कही गई है, क्योंकि धुंधला होने की वजह से आप कोई भी दुर्घटना वगैरह, एक्सीडेंट वगैरह हो सकती है। इसी को लेकर जो वार्निंग दी गई है। तो दोस्तों वीडियो के स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, ये कुवैत का दोस्तों अभी कल का ये फोटो है। तो देख सकते हैं कितना ज़्यादा वहाँ पे फॉग यानी कोहरा अभी से ही हो चुका है, क्योंकि ठंड आने वाली है। इसी को लेकर दोस्तों कोहरा जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, इसी को लेकर वार्निंग सभी को दी गई। अगली खबर दोस्तों इंडिया से आ रही साथियों, बहुत ही बड़ी और चौंकाने वाली खबर है। साथियों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि इंडिया में इंडिया का करेंसी जो है लगातार डॉलर के मुकाबले गिरता जा रहा है। तो अभी दोस्तों लगभग एक सप्ताह पहले ही और ज़्यादा रुपीज़ गिर गया था। फाइनली दोस्तों कल के रिपोर्ट के हिसाब से ये बताया गया है कि इंडियन रुपीज़ जो है वो एक रुपये और ज़्यादा गिर गया था, यानी दोस्तों पहले बेरासी रुपये था, अब ये गिर कर दोस्तों कल की रिपोर्ट है तिरासी रुपये दो पैसे हो गया है। तो साथियों ऐसा हो इसलिए रहा है क्योंकि इंडिया का जो ग्लोबल जो हंगरी ग्लोबल इंडेक्स है लगातार गिरता जा रहा है। साथियों बता दूं इस बार ग्लोबल जो हंगरी इंडेक्स है वो इंडिया का एक सौ सातवें नंबर पर, जो कि इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश से भी, इन देशों से भी खराब स्थिति इंडिया की हो गई, जिसकी वजह से डॉलर डॉलर के मुकाबले इंडिया का करेंसी काफ़ी ज़्यादा गिरता जा रहा है। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है साथियों बहुत ही बड़ी खबर है। वहाँ पे एक कुवैती को दो सालों की सज़ा सुनाई गई है और लगभग पाँच हज़ार कुवैती दिनार तक का जुर्माना लगाया गया है। अब दोस्तों ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि लगभग दो सालों से एक डोमेस्टिक वर्कर यानी एक महिला के द्वारा केस किया गया था। उस पर केस ये किया गया था कि वो महिला का कहना था कि वो उसके कोई पर्सनल फ़ोटो को या फिर कोई आपत्तिजनक फ़ोटो को लेकर वो उसे ब्लैकमेल किया करता था और सारी उसे चीज़ें कुछ आपत्तिजनक बातें करता था, जिसके वजह से उसने केस किया था। केस दोस्तों लगभग एक से डेढ़ सालों तक केस चली। फाइनली कुवैती को वहाँ पे लगभग दो सालों की सज़ा और पाँच सौ पाँच हज़ार कुवैती दिनार तक का जुर्माना लगाया गया है। तो भाई यदि आपके साथ भी या बहन आप लोगों के साथ कोई भी इस तरह का घटना होता है तो डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप तुरंत कोर्ट के पास जा सकते हैं और आपके आपको इंसाफ दिया जाएगा। थोड़ा वक्त लगेगा पर इंसाफ आपको ज़रूर मिलेगा।
अगली खबर की साथियों चलते अगली खबर दोस्तों जो आ रही है साथियों सूरज ग्रहण को लेकर। तो दोस्तों कुवैत में सूरज ग्रहण लगने की संभावना यानी अनाउंसमेंट कर दी गई है, कर दी गई है साथियों। 25 अक्टूबर 2022 को कुवैत में सूरज ग्रहण लगने वाला है शाम के वक्त में। तो सूरज ग्रहण इतना ज़्यादा खास नहीं होगा, बस दोस्तों रेयर होगा। यदि आपको देखना है सूरज ग्रहण को तो आपको इस स्पेशल कैमरा का इस्तेमाल करना होगा, यानी ख़ास कैमरा का इस्तेमाल करना होगा, तभी ये सूरज ग्रहण को आप देख पाओगे। ये अनाउंसमेंट किया गया है। तो जो लोग भी आप लोग सूरज ग्रहण को इस बार देखना चाहते हो तो 25 अक्टूबर को आप देख सकते हो। 25 अक्टूबर को कुवैत में सूरज ग्रहण लगने वाला है। अगली खबर साथियों जो आ रही है वो एक ड्राइवर को लेकर आ रही है। तो साथियों कुवैत में एक ड्राइवर को वहाँ पे गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार करने के साथ साथ उस पर जुर्माना लगाया गया, जेल भेजा गया और जेल से निकलने के बाद उसे डिपोर्ट किया गया। खबर दोस्तों ये कि एक बदसलूकी के साथ वो गाड़ी को ड्राइव कर रहा था, जिसके बाद सोशल मीडिया में किसी के द्वारा सीसीटीवी कैमरा वीडियो ये वायरल हुई, जिसके बाद पुलिस ट्रैफिक डिपार्टमेंट की तरफ से उस शख्स को ढूंढ के निकाला गया और उसे गिरफ्तार किया गया। दोस्तों इससे उसकी भी जान को खतरा था और जो लोग वहाँ पे गाड़ी चला रहे हैं या फिर पैदल चल रहे हैं उसको भी जान को खतरा था, जिसकी वजह से उसे गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार करने के साथ जुर्माना भी लगाया गया, जुर्माना के साथ साथ जेल भी भेजा गया और उसे ब्लैक लिस्टेड अप कर दिया गया, यानी डिपोर्ट कर दिया गया है। तो दोस्तों ऐसा काम आप बिल्कुल भी ना करें जिसकी वजह से आपको कुवैत में किसी तरह का प्रॉब्लम हो। तो ये कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी जो कि कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। यदि कोई भी मन में आपके सवाल हो, कोई जानकारी चाहते हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके पूछ सकते हो। मिलते साथ ही नेक्स्ट वीडियो पर।